अस्सलाम वालेकुम आज हम अपने JUFI food में बनाने वाले हैं बथुए का रायता। तो बथुआ अब जाने वाला है और जिस जिसको बथुए का रायता पसंद है वो जल्दी जल्दी बथुए का रायता बना ले। तो बहुत ही आसान और सिंपल है बथुए का रायता बनाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसके लिए हम एक भगोना ले लेंगे तो स्टील, सिल्वर जिसका जो आपको पसंद हो आप वो ले सकते हैं। और डालेंगे हम आधा किलो बथुआ, इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, जो मोटी मोटी डंडियाँ हैं उनको भी तोड़ लिया है और इनको उबालने के लिए रखेंगे और इसमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप पानी मत डालना, ऐसे ही उबालने रख देना। अब हम अपने बथुए को गैस जला देंगे और इसको ढक कर रख देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। तो बथुआ हमारे उबलने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, चार से पाँच मिनट में हम ना हमारा जो बथुआ वो बिल्कुल रेडी हो जाता है। तो देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, सारा बथुआ नीचे आ चुका है और इसको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है उबलने में। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारा बथुआ अच्छे से उबल चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे, निकाल कर करेंगे अपने बथुए को हम ठंडा। तो देखिए फटाफट से हम अपने जो बथुआ है उसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और मैं आपको दिखाऊँगी कि बथुआ हमारा कितना सॉफ्ट हो गया है। तो आप भी जब अपना बथुआ उबालें तो वहीं रह के उबालें, क्योंकि हमारा बथुआ जो है चार से पाँच के मिनट में उबल जाता है। तो देखिए मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड किया था, तो इसमें पानी नहीं है। अगर इसमें पानी हो हल्का फुल्का तो आप डालकर पीस सकते हैं, अदरवाइज़ पानी की कोई ज़रूरत होती नहीं है। तो मैं आपको इसको ठंडा करती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा जो बथुआ है वो कितना अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो देखिए पहले मैं इसको फैला लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये जो मोटी सी डंडे, बाकी तो बाकी बाकी तो छोटे छोटे पार्ट्स हैं, ये मोटी सी डंडी मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए अच्छे से गल चुकी है। बस अब क्या करना है, अब एक मसाला रेडी करेंगे जो जो हमारे बथुए में जान डालेगा, बहुत ही टेस्टी हमारा बथुआ लगेगा। आपने इस तरीके का बथुए का रायता कभी भी नहीं बनाया होगा, लेकिन हमारे घर में इस तरीके के बनता है। तो देखिए एक तवे को हम गैस जला लेंगे और गैस करेंगे कम, उस पर डालेंगे दो लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च। अगर आप कम लाल, अगर आप कम मिर्च खाते हैं तो आप एक ऐड कर सकते हैं, मैंने दो डाली है। और डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा। तो गैस हमारी कम है, आप ध्यान रखना, तवा भी हमारा भी तेज़ नहीं है, तो इसको बहुत ही मीडियम गैस पे हमें भूनना है ताकि अच्छे से हमारे मसालों की खुशबू आ जाए। तो छः से आठ हम लेंगे काली मिर्च और उसको अच्छे से चला चला कर भूनेंगे। तो देखिए इस तरीके से मिर्चों को दबा दबा के भूनेंगे, क्योंकि हमारा मसाला कम है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो देखिए इस तरीके से हम अपनी मिर्चों को दबा दबा के अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारी मिर्चें थोड़ी सी क्रिस्पी आ जाए और जिनका मॉइस्चर है वो चला ख़त्म हो जाए और पिसने में आसानी हो जाए और खुशबूदार सा हमारा जो मसाला है वो रेडी हो जाए। तो देखिए इसमें आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से अपने जो मिर्ची है उसको दबा दबा के भूनें। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें, लेकिन जो हमारा जो रायता है ना वो बहुत ही मज़ेदार और जायके से भरा हुआ बनेगा। आप इस तरीके से बनाना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो बस अब हमारी जो मिर्चें हैं वो अच्छे से, हमारा जो मसाला वो अच्छे से भुन चुका है। गैस अब कर देंगे हम बंद। अब डालेंगे इसमें आधा चम्मच काला वाला नमक। तो देखिए काला नमक हमें इसमें ऐड करना है, उससे पहले हमें गैस बंद कर देना है। मैं आपको बार बार कह रही हूँ, गैस अपनी बंद करने के बाद ही काला नमक इसमें हम ऐड करेंगे। तो देखिए काला नमक ऐड हो चुका है गरम तवे पे और हमने अच्छे से चला लिया है। अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच गार्लिक, ये देखिए लहसुन डालेंगे। तो देखिए इसको अब हमारी बारी आती है इसको पीसने की। तो देखिए एक मिक्सी, ये देखिए बथुआ आ गया, बस एक मिक्सी का जार लेंगे।
पहले हमने इसको पलट के दिखा दिया आपको कि इसके साथ ही हमें पीसना है। तो देखिए इस तरीके से हम सारा का सारा ले लेंगे भाई, सारा का सारा फ्लेवर है इसमें तो कुछ भी हमें तवे पे छोड़ना नहीं है। तो बस अब हम इसको फटाफट से झटपट से पीस लेते हैं। तो एक मिक्सी का जार लेंगे और हमारा जो बथुआ है वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है, आप गर्म बिल्कुल भी मत डाल देना, इससे भाप बनती है तो थोड़ा सा हमारा बथुआ गिरने का डर रहता है। तो देखिए फटाफट से हम एक मिक्सी का जार ले लिया और जो पहले हमने मिर्ची, लहसुन, नमक जो वगैरह सब हमने भूना है ना, उसको पहले हम नीचे डालेंगे, क्योंकि बथुआ हमारा एकदम गला हुआ है तो फटाफट से वो पिस जाएगा। तो इसलिए हम पहले मिर्ची, लहसुन वगैरह जो है उसको डालकर पीसेंगे। तो फटाफट से हम अपने जो बथुए को वो फाइन चॉप कर ले, फाइन पीस लेते तो देखिए बथुआ हमारा पिस चुका है। ये हमने लिया आधा लीटर जो छाछ है हमारा, ये देखिए इस तरीके से। अगर आपके पास छाछ नहीं है तो आप दही को फेंट कर उसमें पानी मिला के इस तरीके का बना सकते हैं। तो ये ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ी गाढ़ा, एकदम बढ़िया है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी है खाने में ये वैसे ही। तो ये देखिए बथुआ पिस कर आ चुका है, तो इसमें हमारा कुछ भी कच्चा नहीं है, बथुआ हमारा उबला हुआ है, मसाला हमारा भुना हुआ है। तो देखिए ये इस तरीके से अब हम इसमें पलट देंगे। तो मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम डाला है और देखिए बर्तन मेरा थोड़ा सा छोटा रह गया, लेकिन फिर भी मैं इसमें अच्छे से मिला लेती हूँ। खूब अच्छे से हम इसको मिला लेंगे, एक जान कर लेंगे, वाइट पन बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए। बथुआ हमारा एकदम जो रायता हमारा एकदम ग्रीन कलर का हो जाएगा। अच्छा जो वेट लॉस वाले हैं वो इस टाइम पे इसे अच्छे से खा सकते हैं, कटोरी भर कर इसे खा सकते हैं। टेस्ट और हेल्थ वाइज दोनों बहुत बढ़िया है। अब जिन्हें वेट लॉस की प्रॉब्लम ही नहीं है भाई, वो तो तड़का मार कर खाएंगे, तो भाई उनके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। उससे पहले हम इसमें नमक चेक करते हैं। तो देखिए नमक मैंने इसमें चेक कर लिया, नमक थोड़ा सा कम है, तो चलिए फटा फटाफट से इसमें अपने जायके के हिसाब से नमक डाल देते हैं। तो मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच नमक डाल दिया, आप भी अपने जायके के हिसाब से नमक डाल देना। इसको फटाफट से मिला लेंगे। अब भाई जो वेट लॉस वाले नहीं है वो तो तड़का ही खाएंगे। तो देखिए फटाफट से एक तड़का बना लेते हैं जो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होने वाला है। तो एक पैन में हमने 50 ग्राम करीब तेल डाल लिया है, वो भी सरसों के तेल में बनाना। सरसों का तेल बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है हमारे रायते में। तो हमने खूब अच्छे से गर्म कर लिया, दो मिर्चों को बीच में से तोड़ लिया, लाल मिर्च है उसको तोड़कर हम तेल में ब्राउन कर लेंगे, अच्छे से लाल करेंगे, जलाना में बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए कम गैस पे हमें इस तड़के को लगाना है। तो फटाफट से हमारी देखिए मिर्चें एकदम से लाल सी हो गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे देखिए जो हमने पाँच छः लहसुन हमने बारीक चॉप करके रख रखे थे, ये ऐड करेंगे देखिए फटाफट से। और हमारा जो लहसुन है उसको भी हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो फटाफट से हमारा लहसुन भी देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ज़ीरा, ज़ीरा साबुत वाला ज़ीरा ऐड करेंगे। देखिए वन फोर्थ चम्मच मैंने ज़ीरा ऐड कर लिया। ये देखिए इस तरीके से गैस अब हम अपनी कर देंगे बंद, क्योंकि हमारी सब कुछ गोल्डन हो चुका है, बढ़िया सा फ्लेवर आ चुका है। बस अब हम इसमें गैस बंद करने के बाद अब हम इसमें डालते हैं एक पिंच या दो पिंच हींग, अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। बस गैस हमने ध्यान रखना बंद करने के बाद हींग डालनी है। फटाफट से अपने तड़के को डाल देंगे रायते के अंदर। तो देखिए फटाफट से इतनी अच्छी आवाज़ आई तड़के की, इतना अच्छा कलर, इतनी अच्छी खुशबू, बस बहुत ही बढ़िया। और ये काम ज़रूर करना, जो तड़के का पैन है उसमें रायता उठा के ज़रूर डालना, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और टेस्ट आता है। तो बस बनकर हमारा तैयार हो गया बथुए का रायता। तो झटपट बनाइए बथुए का रायता, विंटर भी जाने वाली है।
तो अब जिन लोगों को थोड़ा सा ठंडा शूट नहीं करता वो खा सकते हैं आराम से बथुए का रायता, क्योंकि बथुआ होता है गर्म। तो ये रायता बनाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और इस तरीके से बनाएंगे तो इसका फ्लेवर है थोड़ा सा हट कर आएगा। तो देखिए खूबसूरत और टेस्टी सा रायता बनकर तैयार हो गया। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और इस रायते को भी ज़रूर बनाना और और दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।